इसना भी question भी बहुत important है, आपको जानना बहुत ज़रूरी है, if x to the power m whole to the power n is equal to x to the power m to the power a, sure that m to the power n minus 1 into n to the power m minus 1 is equal to n to the power m, तो अधिके fast given, given क्या है, ये है given, x to the power m whole to the power n is equal to x to the power m to the power n, ठीके, तो इस्ते हम एक equation बनाएंगे, implies x to the power m, मानली जी ये है, a to the power x whole to the power y, तो इसे केस में हम क्या करते है, इन दोनों powers कूँ इंटर कर देदे, तो एक दो पावर xy हो जाएगे, ठीके, पावर, तो सेम यहां देखे, x to the power m, n हो जाएगे न, is equal to x to the power m to the power n है, तो देखे, implies, देखे, यहां बेस सेम है, x और x है, मानली जी एक दो दो पावर x है, is equal to at the power y है, तो दोनों बेस सेम है, तो दोनों बेस को हम काट के, यहां जो दो पावर्स है, दोनों के पावर्स हम equate कर सकते हैं, तो यह जैसी हो जाएगी, x is equal to y, बेस सेम है, equal sign है, बेस काट देना, तो x is equal to y, तो यहां भी सेम काम कर लेंगे, तो यहां देखे बैस सेम एक्स एक्स है तो काड़ देना तो यहां बाचे के क्या M N is equal to M to the power N है अच्छा इसको हम equation 1 लिख देंगे क्योंकि इसके काम आएगे आप देखिए यह जो statement यह जो equation प्रूब करना है ला तो left hand side लेंगे और right hand side दखा देंगे तो LHS left hand side में क्या है M to the power N minus 1 into N to the power M minus 1 अच्छा is equal to यहां एक चीज़ आच्छी से देखना माल दीजिए M to the power N है divided by M to the power 1 M की power 1 है यह understood है समझा जाता है लेकिन लिके यहां नाल के कोई फरक नहीं इसके case में हम क्या करते है base दूनु सेम है और एक को दूसरे से divide दिया जा रहा है मतलब दूनु divide में है तो इस time में हम क्या करते है एक law है laws of indices में ऐसा law है जो law यह कहते है कि अगर किसी जो पावर को डिवाट दे रहे हैं अगर सेम बेज से डिवाट देना है तो जो नीचे है इसकी power मैनस कर देना किसी उपर के जो बेज है इसकी power से तो उपर के बेस के power N है न तो M to the power N क्लें मानस यहां क्या है one है तो मानस फरी के यहां में लाएं तो में तो मैंनलैंगे तो M to the power है क्या होगी एहां ण होगी डिवाइद बvाई M to the power one बस भाई म यहां इन्टु है ना इन्टु तो इसकी केस में भी साहिम करेंगे, n to the power यहाँ m है, divided by n है, n है यहाँ 1 है तो n to the power 1, आचा, आप देखे, is equal to, देखे, उपर उपर इंटु कर दना वार नीचे नीचे इंटु कर दना, कि भी यहाँ into है, तो m to the power n, into n to the power m, divided by m, m into n है ना मतलब m, इसकी बराबर है ना, तो इसकी जागा, इसकी जागा, यह जो m to the power n है, इसको लिख देंगे, m to the power n लिख देंगे, और यहाँ, बेकर में लिखना, यहाँ, using equation 1, using 1 लिखने से हो जाएगे, तो implies, आप देखिए, m to the power n, m to the power n कट गाई, यहाँ उपर बाते रहाँ, n to the power m, तो implies, sorry, is equal to n to the power m, तो देखिए, n to the power m है ना, तो is equal to rhs, rhs में है ना, hence, show, तक कहा हो गया भाई, वीडियो अगर आपको पसंद आया न, तो लाइक बड़न दबादेना, और हाँके दूस्तों के साथ शेयर केरे देना भाई, वीडियोग, ये झाल ने तूसलों के साथ वीडियोड़ता के साथ पसक्थेजरgado थाँए, वीडियोगता रहाँ, वीडियोगा एल लेडियोई साथते हैं, टो से पसवाबन हो गूस्तों काता थाँज एल tavalla में हो स moonlightंटे साथते हैं, तो में हैं, पूस्तिते हैं सायरों में